Welcome. Today we will discuss about internal structure of human heart. Students, आज हम हृदय की आंतरिक संरचना के बारे में अध्ययन करेंगे। उसमें कितने पार्ट्स पाए जाते हैं, उन पार्ट्स के नाम को हम विधिवत देखेंगे और उनका क्या कार्य है और जो ब्लड किस प्रकार से हार्ट में आता है और किस प्रकार से वह Courses Of Blood Circulation के बारे में देखेंगे। यस स्टूडेंट्स, सी हियर, यहाँ पर हम देख रहे हैं बेटा internal structure of human heart. आपको पता है जैसा कि जो ह्यूमन जो हार्ट होता है उसका साइज जो होता है वह size of a closed fist means एक बंद मुट्ठी का आकार होता है ह्यूमन का जो हार्ट होता है, और इसका जो वेट होता है वह एवरेज 300 ग्राम्स होता है। अगर हम इंटरनल स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो हार्ट को हम दो पार्ट में पहली बार डिवाइड कर सकते हैं। एक पार्ट तो जो हो जाता है वह, अ, राइट पार्ट और दूसरा जो पार्ट हो जाता है वह लेफ्ट पार्ट हो जाता है, लेफ्ट पार्ट। यस स्टूडेंट्स, आपको जैसा कि पता है ह्यूमन हार्ट में बेटा 4 चेम्बर्स होते हैं। तो दो चेम्बर्स जो होते हैं वो ऊपर के दो चेम्बर्स होते हैं और नीचे दो चेम्बर्स होते हैं। तो ऊपर का जो दो चेम्बर होता है बेटा उसको कहते हैं, देखिए ऑरिकल। क्या कहते हैं? ऑरिकल। मीन्स अपर जो चेम्बर है वह दोनों चेम्बर का नाम है ऑरिकल। अगर वो हार्ट के राइट साइड में है तो उसे हम कहेंगे राइट ऑरिकल। अगर वह हार्ट के लेफ्ट पार्ट में है तो उसे हम कहेंगे लेफ्ट ऑरिकल। ऑरिकल को हम एट्रियम भी कहते हैं। ऑरिकल का दूसरा नाम बेटा एट्रियम है या हम ऑरिकल कहें, दोनों एक ही चीज है। तो first chamber you see here and this one is second chamber, this one third chamber and this one fourth chamber. तो ह्यूमन हार्ट में 4 चेम्बर है बेटा। तो दो तो चेम्बर जो हो गया आपका ऑरिकल्स हो गए दोनों, या एट्रियम हम कहें, एक राइट ऑरिकल और दूसरा लेफ्ट ऑरिकल। फिर उसके बाद जो नीचे वाला जो चेम्बर होता है बेटा उसे हम वेंट्रिकल्स कहते हैं। तो लेफ्ट के अगर हार्ट के जो है राइट साइड में जो, अ, वेंट्रिकल आता है उसे हम कहते हैं राइट वेंट्रिकल, और हार्ट के जो लेफ्ट साइड में आता है उसे हम कहते हैं लेफ्ट वेंट्रिकल। तो आप यहाँ देख लें, हार्ट में पूरा फोकस कर लीजिए, आप एकदम एकदम साफ साफ आपको दिख रहा है first chamber, second, third, fourth. तो बेटा जो ऑरिकल होता है, ऑरिकल का क्या कार्य है बेटा? देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल जो भी हार्ट में ऑरिकल्स हैं, 2 ऑरिकल्स जो है उनका जो कार्य होता है receiving of blood, means auricles, uh, function as to receive blood, means, uh, right auricle also receive blood and left auricles auricle also receive blood. तो जो राइट ऑरिकल जो होता है ब्लड को रिसीव करता है वह इम्प्योर ब्लड को रिसीव करता है, और जो लेफ्ट ऑरिकल होता है वह प्योर ब्लड को रिसीव करता है। बट दोनों का कार्य एक ही बेटा, रिसीविंग ब्लड। और जो वेंट्रिकल है बेटा नीचे हम देखते हैं तो वेंट्रिकल जो कार्य होता है बेटा, इसका जो कार्य है टू पंप ब्लड, मीन्स जो लेफ्ट वेंट्रिकल है वह पंप ब्लड, ब्लड को पंप करता है to the, towards the, uh, towards the lungs, and जो, uh, लेफ्ट वेंट्रिकल है वह ब्लड को पंप करता है to all parts of the body. तो हम देख रहे हैं, तो अगर इसको देखा जाए ऑरिकल और वेंट्रिकल के बीचों बीच देखिए बेटा एक वाल्व पाया जाता है। इस वाल्व को हम कहते हैं tricuspid valve. Means you see here between the auricle, means right auricle and left ventricle, a valve is situated. It's, it is called tricuspid valve. Why it is called tricuspid valve? इसे ट्राइकस्पिड वाल्व क्यों कहते हैं? It is called tricuspid valve because it is made up of three folds of muscles, so it is called as tricuspid valve. And you see here, here between, uh, left auricle and left ventricle a another valve is situated which is called as bicuspid valve. Its other name is mitral valve. Means bicuspid valve का जो दूसरा नाम है उसे हम मिट्रल वाल्व कहते हैं। और मिट्रल बाइकस्पिड क्यों कहा है बेटा? बाइकस्पिड इसलिए कहा गया है क्योंकि जो वाल्व होता है यह, यह it is made up of two folds of muscles, so it is known as bicuspid valve. And you see here, this is the point, you see here apex part of the heart. This one is apex, and you see upper side you are, you see this is called the base of the heart. अगर हार्ट को हम देखें बेटा तो नीचे का जो है बेटा वो एपेक्स है, एपेक्स मतलब चोटी हो गया, शिखर हो गया, और जो बेस है वो आधार होता है। यानी जो हार्ट जो होता है वो ह्यूमन बॉडी में उल्टा लटकता है। मीन्स जो हार्ट होता है वो अपसाइड डाउन स्थित होता है, सिचुएटेड होता है। और हार्ट सिचुएटेड कहाँ होता है? Heart is situated between, uh, both lungs. जो दोनों लंग्स होते हैं उनके, uh, बीच में जो हार्ट होता है वह सिचुएटेड होता है between the two lungs. And जो स्टर्नम बोन होता है बेटा, स्टर्नम बोन जिसे हिंदी में कहते हैं उर अस्थि, उरोस्थि, उरोस्थि के जस्ट पीछे जो है हार्ट स्थित होता है और वह एकदम सेंट्रल लोकेटेड होता है। बट उसका जो एपेक्स होता है, you see here this one is apex, जो एपेक्स होता है वह थोड़ा सा बेटा बाएँ साइड होता है। और जो हार्ट से निकलने वाली जो मेजर, आर्टरीज एंड वेन्स जो होती हैं, जिसे हम आयोटा कहते हैं, वह भी लेफ्ट साइड ही उसका जो होता है झुकाव होता है। इसलिए हमको हार्ट का फीलिंग महसूस होता है कि वह किस साइड है, उसका स्पंदन जो होता है हार्ट का वो हमको महसूस होता है कि वह लेफ्ट साइड है। देखिए बच्चों, अब हम Courses Of Blood Circulation के बारे में पढ़ेंगे। किस प्रकार से हार्ट में ब्लड आता है, किस प्रकार से उसके चेम्बर्स खुलते हैं, किस प्रकार से बंद होते हैं, और किस प्रकार से राइट वेंट्रिकल या राइट ऑरिकल, लेफ्ट वेंट्रिकल या लेफ्ट ऑरिकल कार्य करते हैं, और वो पंप, वो ब्लड पंप करते हैं तो ब्लड कहाँ जाता है, और किस प्रकार से हम डबल सर्कुलेशन क्या होता है, इसके बारे में हम जांच करते हैं और देखते हैं। Yes students, you see here, ध्यान दीजिए बच्चों, हार्ट के बारे में जब अध्ययन किया जा रहा है तो Courses Of Blood Circulation के बारे में जब बात की जाती है तो बेटा आपको पहले बताया जा चुका है कि जो हार्ट को हम दो पार्ट में बांटे हैं, और इधर का जो पार्ट है बेटा इस साइड, इस लाइन की आप देखिए, इस साइड का जो पार्ट होता है वह राइट साइड, हार्ट का राइट साइड है, और यह जो पार्ट है इस साइड का वह हार्ट का लेफ्ट पार्ट है। तो सबसे पहले हम जब भी अध्ययन करेंगे हार्ट के इंटरनल स्ट्रक्चर में के बारे में, तो हम शुरुआत करेंगे यहाँ पर राइट ऑरिकल से, मीन्स चैम्बर फर्स्ट से, राइट ऑरिकल से हम स्टार्ट करते हैं बेटा। तो आपको बताया गया है कि जो ऑरिकल जो होता है, ऑरिकल का काम, ऑरिकल जिसे हम एट्रियम भी कहते हैं, इसका क्या कार्य है? इसका कार्य है to receive the blood, means blood को रिसीव करना। तो राइट साइड आपको अब जान जाइए बेटा, हार्ट जो है, हार्ट के राइट साइड में बेटा इम्प्योर ब्लड बहता है। कैसा ब्लड? इम्प्योर ब्लड बहता है। ओके, जब भी आप अध्ययन करेंगे तो एकदम इसको एकदम फिक्स कर लीजिए, एकदम इसका कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए कि हार्ट के राइट साइड में इम्प्योर ब्लड बहता है और हार्ट के लेफ्ट साइड में प्योर ब्लड बहता है। Pure blood flows towards left side. तो हमको अध्ययन करना है path of, Path Of Blood Circulation. तो हम शुरुआत करेंगे नंबर वन चैम्बर से। तो देखिए बेटा, ये जो चैम्बर है जिसे राइट ऑरिकल कहते हैं, जो राइट ऑरिकल जो होता है बेटा, देखिए इसमें जो है impure blood first of all इसमें डंप किया जाता है। तो वो इम्प्योर ब्लड इसमें लेकर आता कौन है? इसमें लेकर आता है ब्लड बेटा दो बड़ी वेन, एक नीचे वाली जो वेन होती है जिसे हम कहते हैं इंफीरियर वेना कैवा, और ऊपर वाला जो बड़ा वेन है उसे हम कहते हैं सुपीरियर वेना कावा। इस नाम से आप लोग कभी डरे नहीं और कभी भय न खाएं बेटा। इंफीरियर वेना कावा, देखिए इंफीरियर का मतलब होता है नीचे और सुपीरियर का मतलब होता है ऊपर, और वेना, वेना तो वेन, कैवा माने बड़ा vein, means inferior vena cava क्या है? इंफीरियर वेना कावा वह बड़ी वेन है जो हार्ट के, आ, लेफ्ट, आ, राइट साइड में पाया जा रहा है, हार्ट के राइट साइड में पाया जा रहा है, और वह इम्प्योर ब्लड को लाकर पंप कर रहा है। कहाँ पर डंप कर रहा है? वह राइट ऑरिकल में गिरा रहा है इम्प्योर ब्लड को from lower parts of the body, यानी शरीर के निचले हिस्से से जो इम्प्योर ब्लड होता है वह इंफीरियर वेना कावा लेकर आता है ब्लड को और इसी ऑरिकल में, राइट ऑरिकल में डंप करता है। उसी प्रकार से जो सुपीरियर वेना कावा होता है वह भी इम्प्योर ब्लड को लेकर आता है upper side of the body, माने कि जो हार्ट के जो ऊपर साइड के जो आपका बॉडी है, जैसे हो गया नेक हो गया, ईयर हो गए, हेड हो गए और अन्य जो पार्ट्स हैं, बॉडी पार्ट्स हैं, जैसे आई हो गया, वहाँ से जो इम्प्योर ब्लड को लेकर आते हैं वह सुपीरियर वेना कावा लाता है और लाकर इसी में दोनों जो वेना कैवा हैं, इंफीरियर वेना कैवा और सुपीरियर वेना कैवा, वह राइट ऑरिकल में खुलता है। तो दोनों इम्प्योर ब्लड को लाएगा और लाकर इसी में डंप कर देगा। यानी यह जो ऑरिकल है यह ऑरिकल इम्प्योर ब्लड से भर जाएगा। और बेटा आप यहाँ देख रहे हैं ट्राइकस्पिड वाल्व जो होता है यह पहले बंद रहता है बेटा। ये कैसा रहेगा, ये ये दो ये बंद रहेंगे, वाल्व जो होगा ये बंद रहेगा, ये क्लोज रहेगा। और क्लोज होने के नाते इसमें जो ब्लड है वो इसमें भर जाएगा। और भरने के बाद क्या होगा बेटा, राइट ऑरिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा। जब राइट एंड ऑरिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो राइट ऑरिकल का जो प्रेशर है वह बढ़ जाएगा। जब प्रेशर इंक्रीज होगा तो देखिए बेटा ट्राइकस्पिड जो वाल्व है वह ओपन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा, खुल जाएगा। खुलने के बाद क्या होगा, जो इम्प्योर ब्लड होगा वह आ जाएगा नीचे, यानी कि वह आ जाएगा राइट वेंट्रिकल में, सेकेंड चैम्बर में आ जाएगा। राइट वेंट्रिकल में इम्प्योर ब्लड आ गया तो इम्प्योर ब्लड बेटा ये भर जाएगा, भर जाएगा। भरने के बाद क्या होगा, राइट वेंट्रिकल जब इस ये भर गया ब्लड से तो यह देखिए बेटा, यह फिर ये राइट वेंट्रिकल जो है कॉन्ट्रैक्ट करेगा। जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा बेटा तो यह फोर्स क्रिएट करेगा और ब्लड जो ऊपर की तरफ भागेगा, यानी कि ऊपर जब इसको धकेलेगा तो यह जो वाल्व है, यानी जो आपका वाल्व ट्राइकस्पिड वाल्व है वो बंद हो जाएगा। ट्राइकस्पिड वाल्व जब बंद हो जाएगा तो इसको रास्ता कहाँ मिलेगा जाने के लिए ब्लड को, क्योंकि ये वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट किया है तो इसका प्रेशर बढ़ गया है, तो इसका प्रेशर बढ़ने के बाद ब्लड को रास्ता मिलता है इधर से, यानी कि ये कहाँ चला जाएगा, यह देखो बेटा इधर, ये पल्मोनरी आर्टरी में चला जाएगा। कहाँ चला जाएगा, पल्मोनरी आर्टरी में। मीन्स यहाँ देखिए आप ट्राइकस्पिड वाल्व बंद हो गया, जगह मिला ब्लड को किधर, यह ब्लड को जगह मिला इधर से आ, पल्मोनरी आर्टरी में। पल्मोनरी आर्टरी का देखिए बेटा ये वाल्व है, इसे भी वाल्व कहते हैं, इसका नाम है सेमी लूनर वाल्व। इसका नाम बेटा सेमी लूनर वाल्व है। ये देखिए दोनों वाल्व हैं, इसे सेमी लूनर वाल्व कहते हैं। यह वाल्व ओपन हो जाता है तो ब्लड, इम्प्योर ब्लड जो है वह right towards through pulmonary artery it goes towards the lungs, यानी पल्मोनरी आर्टरी से जो इम्प्योर ब्लड होता है वह लंग्स में चला जाता है फॉर प्यूरिफिकेशन। प्यूरिफिकेशन के लिए जो इम्प्योर ब्लड है वह लंग्स में चला गया, यानी towards right lungs and left lungs for purification. किससे जाता है बेटा, वह जाता है पल्मोनरी आर्टरी से। और पूरे बॉडी में, पूरे बॉडी में एक ही ऐसी आर्टरी है बेटा जो इम्प्योर ब्लड को लेकर जाती है। वह कौन सी आर्टरी है? वह है पल्मोनरी आर्टरी। या पल्मोनरी आर्टरी जिसे हिंदी में फुफ्फुस धमनी कहते हैं। फुफ्फुस धमनी ही वह ऐसी धमनी है जो ह्यूमन बॉडी में वह इम्प्योर ब्लड को कैरी करती है। ठीक है, तो यह लेकर गया पल्मोनरी आर्टरी, लंग्स में गया, इम्प्योर ब्लड गया, वहाँ पर ब्लड प्यूरिफाई हो गया, यानी कि यह इम्प्योर ब्लड है। इम्प्योर ब्लड का मतलब बेटा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, जिसमें ऐसा ब्लड जिसमें ऑक्सीजन का लेवल कम हो और कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल ज़्यादा हो, उसे ही हम कहते हैं डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। ठीक है, तो ब्लड लंग्स में गया, लंग्स में प्यूरिफाई हो गया ब्लड, और प्यूरिफाई होने के बाद दो ब्लड जो होता है बेटा वह अगेन वो दोबारा जो है ब्लड जो है वह किसमें आएगा? वो हार्ट में आएगा। अगेन वो हार्ट में आएगा, किसके माध्यम से आएगा? वह आएगा पल्मोनरी वेन के द्वारा आएगा। पल्मोनरी वेन जो है वह प्योर ब्लड को लेकर आएगी हार्ट में। ठीक है, तो यानी कि पूरे बॉडी में एक ही ऐसी वेन है जो प्योर ब्लड को कैरी करती है, ट्रांसपोर्ट करती है, उसका नाम है पल्मोनरी वेन। वह प्यूरिफाइड ब्लड को, प्यूरिफाइड प्यूरिफाइड ब्लड को लेकर आई, कहाँ पर लेकर आई? लेफ्ट ऑरिकल में या लेफ्ट एट्रियम में लेकर आई। यह ये प्योर ब्लड किसके द्वारा लेकर आई? पल्मोनरी वेन के द्वारा प्योर ब्लड आया, ये इसमें भर गया। इस यह जो चैम्बर है थर्ड चैम्बर है, अब ये भर जाएगा। इसमें देखिए वाल्व है जिसे हम कहते हैं bicuspid valve, means left auricle और लेफ्ट वेंट्रिकल के मध्य बेटा एक वाल्व होता है जिसे हम कहते हैं बाइकस्पिड वाल्व। ये वाल्व जो है पहले क्लोज रहता है बेटा, इसमें जो है ब्लड भर जाएगा, प्योर ब्लड भरने के बाद जब ये कॉन्ट्रैक्ट होगा तो ये ओपन हो जाएगा बाइकस्पिड वाल्व, जो प्योर ब्लड है वो फ्लो कर जाएगा कहाँ? लेफ्ट वेंट्रिकल में। लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड पंप हो गया, बाइकस्पिड वाल्व ओपन होने द्वारा कारण जो है यह प्योर ब्लड इसमें आ गया लेफ्ट वेंट्रिकल में। और लेफ्ट वेंट्रिकल के बाद जो होता है बेटा, यह लेफ्ट वेंट्रिकल अब कॉन्ट्रैक्ट करता है जो कि फोर्थ चैम्बर है। जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो कॉन्ट्रैक्ट करने के बाद जो ब्लड होता है वह अगेन जो है एक वाल्व है जिसे हम कहते हैं सेमी लूनर वाल्व, वह सेमी लूनर वाल्व खुलता है और खुलने के बाद जो ब्लड जो होता है अपना रास्ता बनाता है अयोटा की तरफ। किधर बेटा? अयोटा की तरफ। अयोटा जो है, अयोटा जो शब्द है बेटा वो आर्टरी से ही बना है। तो आर्टरी थोड़ी छोटी हो गई, पतली हो गई, लेकिन जो अयोटा है वह लार्ज जो आर्टरी होती है उसे अयोटा कहते हैं। ये देखिए अपर साइड में अयोटा है और इसमें कई ब्रांचेस निकली हुई हैं, ये प्योर ब्लड को जो है लेकर चली जाती हैं to the all parts of the body, यानी ये बॉडी के अन्य भाग में जो है प्योर ब्लड को सप्लाई कर देंगे आयोटा के द्वारा। तो आयोटा में ब्लड कैसे आया? आयोटा में ब्लड बेटा आया लेफ्ट वेंट्रिकल जब कॉन्ट्रैक्ट किया, इसकी वाल जो होती है, मीन्स जो हार्ट है, हार्ट में जो, आ, लेफ्ट वेंट्रिकल का जो वाल होता है बेटा सबसे मजबूत होता है। क्यों? क्योंकि सबसे ज़्यादा कार्य इसी को करना पड़ता है और ज़्यादा कार्य करना है, कठोर कार्य करना है, क्योंकि इसको लेफ्ट वेंट्रिकल को जो पंप करना है ब्लड, वह पूरे बॉडी पार्ट्स में पंप करना है, इसलिए इसको ज़्यादा कार्य करना पड़ता है। तो जो ज़्यादा कार्य करेगा वो ज़्यादा मजबूत होगा और यह ज़्यादा इसकी वाल ज़्यादा मजबूत होती है, ये पंप कर देती है, पूरे बॉडी पार्ट्स में ब्लड जो होता है वह फ्लो हो जाता है। मीन्स इसे ही हम कहते हैं बेटा Courses Of Blood Circulation. तो ब्लड सर्कुलेशन सबसे पहले फिर से देख लें बेटा, ब्लड सर्कुलेशन जब भी होता है हार्ट में तो उसको हम शुरू करते हैं राइट साइड से, यानी blood courses Of Blood Circulation शुरू हो रहा है यहाँ से इंफीरियर वेना कावा से। इंफीरियर वेना कावा जो है इम्प्योर ब्लड को लेकर आती है निचले बॉडी पार्ट से, और सुपीरियर वेना कावा जो इम्प्योर ब्लड को लेकर आती है ऊपर वाले बॉडी पार्ट से, और लाकर डंप करती है ब्लड को राइट ऑरिकल में। राइट ऑरिकल बेटा भर जाता है तो ये जो वाल्व होता है ट्राइकस्पिड वाल्व खुल जाता है और जो इम्प्योर ब्लड होता है वह राइट वेंट्रिकल में आता है। राइट वेंट्रिकल अगेन कॉन्ट्रैक्ट करता है तो इसके प्रेशर के द्वारा जो होता है ट्राइकस्पिड वाल्व बंद हो जाता है। फिर जो ब्लड अपना रास्ता जो है बनाता है सेमी लूनर वाल्व के खुलने के कारण वह चला जाता है पल्मोनरी आर्टरी में। पल्मोनरी आर्टरी के द्वारा ब्लड चला जाता है बेटा लंग्स में। लंग्स में ब्लड प्यूरिफाई हो जाता है। प्यूरिफाई होने के बाद ब्लड पुनः अगेन जो है पल्मोनरी वेन के द्वारा प्योर ब्लड आता है कहाँ? थर्ड चैम्बर में, जिसे हम कहते हैं लेफ्ट एट्रियम या लेफ्ट ऑरिकल, और यह भर जाता है। भरने के बाद इसका जो वाल्व होता है बेटा, जिसे हम कहते हैं बाइकस्पिड वाल्व और मिट्रल वाल्व, ये खुल जाता है और खुलने के बाद प्योर ब्लड आ जाता है लेफ्ट वेंट्रिकल में। Left left ventricle again contract करता है और यह ब्लड को जो है पंप कर देता है आयोटा से पूरे बॉडी पार्ट्स में। This is course of, this is course Of Blood Circulation in the heart. बेटा हमारा जो हार्ट होता है, देखिए फोर चैम्बर्ड होता है। जितने भी ऑर्गेनिज्म है फोर चैम्बर्ड हार्ट के, उनमें जो हार्ट होता है उनमें जो ब्लड होता है प्योर ब्लड और इम्प्योर ब्लड वो हार्ट में मिक्स नहीं होता है, इसीलिए इसे हम कहते हैं डबल सर्कुलेशन। डबल सर्कुलेशन दोहरा परिसंचरण। क्या है दोहरा परिसंचरण? दोहरा परिसंचरण वह है मीन्स डबल सर्कुलेशन वह ब्लड सर्कुलेशन है जो कि for a fixed amount of blood Uh, blood comes two times in the heart, once towards right side and other towards left side. Means, uh, for complete circulation of blood in the human body, a fixed amount of blood comes towards right side and left side. First of all it is impure blood and again it is pure blood. So pure blood, so impure blood and pure blood is not mixed in the heart. This is known as blood circulation. एक बार ब्लड को आना पड़ता है राइट साइड और एक बार आना पड़ता है लेफ्ट साइड पूरे बॉडी में सर्कुलेट होने के लिए। इसे ही कहते हैं बेटा दोहरा परिसंचरण। एक बात आप और देखें बेटा, इधर हार्ट में यहाँ पे दिखाया जा रहा है बेटा S A node, you see here, यहाँ पे एक बड़ा सा गांठ दिखाया गया है जो लाल रंग में है बेटा, इसे एस ए नोड कहते हैं। नीचे देखिए एक जुड़ा हुआ और जो है छोटा सा बटन है जिसे हम कहते हैं एवी नोड कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? AV node. तो एस ए नोड जो होता है बेटा, एस ए नोड कहा जाता है natural pacemaker, natural pacemaker of the heart. इसका फुल फॉर्म देख लें तो एस ए नोड का जो फुल फॉर्म होता है बेटा, इसे हम कहते हैं साइनो ऑरिकुलर नोड, और इसका पूरा नाम है एवी नोड का और auriculo ventricular node. S A node बेटा जो नोड होता है इसे कहते हैं नेचुरल पेसमेकर, इसे हिंदी में कहते हैं गति निर्धारक, यानी स्वतः गति निर्धारक होता है। हार्ट की जो बैटरी होती है बेटा, हार्ट को भी एनर्जी चाहिए पंप करने के लिए, हार्ट बीट करने के लिए जो एनर्जी चाहिए उसे मिलता है एस ए नोड के ही द्वारा। और एस ए नोड जो होता है यह, यह इसे पावर सप्लाई करता है हार्ट को पंप करने के लिए, बराबर कॉन्ट्रैक्शन करने के लिए। आपको मालूम है कि आपका जो हार्ट होता है वह एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है, यानी सेवेंटी टू टाइम्स जो है वो हार्ट बीट करता है, या हम एवरेज कर ले seventy two seventy five times per minute जो हार्ट रे, हार्ट बीट रेट होता है। तो यह उसको, अ, हार्ट बीट करने के लिए, कॉन्ट्रैक्शन करने के लिए जो पावर सप्लाई करता है बेटा वो एस ए नोड ही करता है, इसीलिए इसे हम कहते हैं नेचुरल पेस मेकर। तो यहाँ से देखिए एस ए नोड से जो है फाइबर के द्वारा एवी नोड जुड़ा हुआ है जो कि थोड़ा छोटा होता है, और एवी नोड से देखिए एक बंडल मीन्स एक फाइ-, फाइबर निकले हुए हैं, एक बंडल जिसे हम कहते हैं बंडल ऑफ हिज. ये बंडल ऑफ हिज है। और बंडल ऑफ हिज देखिए बेटा वो डिवाइड हो जाता है दो, आ, फाइबर्स में, एक चला जाता है राइट साइड और एक चला जाता है लेफ्ट साइड। तो इस फाइबर्स को हम कहते हैं परकिंजे फाइबर्स। तो इनका क्या कार्य है? इनका कार्य है, जो फाइबर्स होते हैं इनका कार्य होता है कंडक्शन ऑफ इम्पल्सेस, यानी ये एस ए नोड से जो करंट उत्पन्न होता है उस करंट को यह, आ, बंडा परकंजे फाइबर्स जो है वह पूरे हार्ट मसल्स में जो है वो फैला देता है, जिससे हार्ट को जो हार्ट पेशियों को जो है ताकत मिलता है, जिसे ये पंप करते हैं ब्लड को।